दोस्तों, ये डिजिटल ग्लोब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएं सब्सक्राइब का बटन और घंटी का बटन जरूर दबाएं।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, क्या आपको पता है उत्तर प्रदेश की टॉप खबरें? उत्तर प्रदेश की टॉप खबरों की बात करें तो हम लोग शुरू करते हैं सबसे पहले उत्तर प्रदेश की टॉप खबरों में सबसे पहले पॉइंट से। सर्दी और कोहरे के चलते डीएम का आदेश, अभी दो दिन और बंद रहेंगे आठवीं तक के सभी स्कूल, जाने कब खुलेंगे। मालदीव के साथ तनाव में कूदा चीन, कहा उदार रवैया अपनाए भारत। पुरानी पेंशन बहाली के लिए गरजे कर्मचारी, क्रमिक भूख हड़ताल शुरू। इंडिया गठबंधन में आ सकती है बसपा, अखिलेश बोले यह बात उछालना बीजेपी की साजिश। फ्री राशन वितरण की आ गई है डेट, जाने इस महीने कब तक मिलेगा राशन। उत्तर प्रदेश में फ्री राशन में बड़ा बदलाव, गेहूं चावल के साथ बाजरा देगी योगी सरकार, जाने कब से होगी शुरुआत। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा से पहले यह बड़ी खबर आई है सामने, अगर ज़्यादा कैंडिडेट होंगे तो क्या होगा बदलाव। आने वाले समय में अगर हम लोग देखते हैं तो उत्तर प्रदेश के लखनऊ के इको गार्डन में, आलमबाग के इको गार्डन में धरना प्रदर्शन जारी है। विशेष करेस्पॉन्डेंट महिला उत्थान समिति के नेतृत्व में प्रदर्शन कर रही बीसी सखी बहनों ने कहा कि सरकार द्वारा दिया गया पिछहत्तर हजार सपोर्ट फंड माफ किया जाए। मानदेय बढ़ाने को लेकर बीसी सखी का प्रदर्शन जारी है। अगले खबर की ओर बढ़ते हम लोग तो पाते हैं किस तरीके से बीसी सखी मानदेय ना मिलने की वजह से भी अपनी आजीविका चलाने में काफ़ी मशक्कत का सामना कर रही हैं। उत्तर प्रदेश के इस जिले में लापरवाह बने दो सौ बयालीस प्रधानाध्यापक, बीएसए सख्त, वेतन रोकने की दी चेतावनी। पुरानी पेंशन बहाली को लेकर कर्मचारियों की भूख हड़ताल शुरू, जाने कब तक रहेगी जारी। किसानों का लोन माफ करने का वादा, अखिलेश बोले इंडिया की सरकार बनी तो होंगे कर्ज मुक्त। उत्तर प्रदेश में महंगा हो सकता है नया बिजली कनेक्शन, दरें बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूर करने के लिए आयोग ने बुलाई बैठक। सोने के रेट गिरा धड़ाम, चांदी छिहत्तर हजार के पार, चेक करें दस ग्राम गोल्ड के ताज़ा भाव। चौबीस से छब्बीस जनवरी तक मनाया जाएगा उत्तर प्रदेश दिवस, होंगे कई आयोजन। अयोध्या राम मंदिर 9 January 2024 प्राण प्रतिष्ठा से पहले 17 जनवरी को रामलला की प्रतिमा का भ्रमण कार्यक्रम रद्द, हर मेहमान को घर पहुंचकर सौंपा जाएगा राम मंदिर का आमंत्रण पत्र। आइए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और आखिरी तक जरूर देखिए उत्तर प्रदेश के टॉप और बेहतरीन खबरों के लिए। सर्दी के प्रकोप को देखते हुए जिलाधिकारी के निर्देश के बाद बीएसए ने नर्सरी से लेकर कक्षा आठ तक के सभी बोर्ड के विद्यालयों को 9 और 10 जनवरी को बंद रखने के निर्देश दिए हैं। चीन की कम्युनिस्ट सरकार के मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स ने विश्लेषकों के हवाले से कहा है कि भारत खुद को क्षेत्रीय बॉस समझता है और इसी वजह से पड़ोसियों के साथ उसके तनावपूर्ण संबंध हैं। कड़ाके की सर्द में कर्मचारी और पेंशनर सुबह से शाम तक धरने पर बैठे हैं। इस दौरान कर्मचारी केंद्र और प्रदेश सरकार पर जमकर बरसे। उन्होंने मांग रखते हुए कहा कि कर्मचारियों के हित में पुरानी पेंशन बहाल होनी चाहिए। पुरानी पेंशन योजना बहाली संयुक्त मंच एन के केंद्रीय और प्रांतीय नेतृत्व के आह्वान पर 8 जनवरी से रेलवे स्टेशन के मनोरंजन सदन में कर्मचारियों ने कार्मिक भूख हड़ताल शुरू कर दी है, जो 11 जनवरी तक जारी रहेगी। कड़ाके की सर्द में भी कर्मचारी और पेंशनर सुबह से शाम तक धरने पर बैठे रहे। इस दौरान कर्मचारी केंद्र एवं प्रदेश सरकार पर जमकर बरसे। इंडिया गठबंधन में आ सकती है बसपा, अखिलेश बोले अब बात उछालना बीजेपी की साजिश। इंडिया गठबंधन में बसपा के साथ शामिल होने की चर्चाएं शुरू हो गई हैं। इस बात पर अखिलेश यादव ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। बसपा की ओर बढ़ रहे कांग्रेस के हाथ में सपा को भाजपा की साजिश नजर आ रही है। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि इंडिया की बैठक में कभी इस तरह की कोई बात ही नहीं हुई है। फ्री राशन अपडेट को लेकर शासन ने लाभार्थियों को वितरित किए जाने वाले निःशुल्क राशन के लिए जनवरी माह के वितरण की तिथि जारी कर दी है। इस महीने कब तक मिलेगा राशन, आइए जानते हैं। शासन ने राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन के तहत पात्र लाभार्थियों को वितरित किए जाने वाले निःशुल्क राशन के लिए जनवरी माह के वितरण की तिथि जारी कर दी है, जिसके अनुसार 10 से 25 जनवरी के बीच राशन का वितरण किया जाना है। वहीं कमीशन बढ़ाने और मानदेय निर्धारित करने की मांग को लेकर कोटेदार 1 जनवरी से ही हड़ताल पर हैं। आइए इस वीडियो में आगे चलते हैं और देखते हैं किस तरीके से फ्री राशन ही नहीं बल्कि गेहूं चावल के साथ बाजरा भी उत्तर प्रदेश सरकार देगी। यूपी में राशन कार्ड धारकों को अब तक 35 किलो मुफ्त राशन में 14 किलो गेहूं और 21 किलो चावल दिया जाता था, लेकिन अब गेहूं और चावल के साथ बाजरा भी दिया जाएगा। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा से पहले अब बड़ी खबर आई है, अगर ज़्यादा कैंडिडेट होंगे तो सरकार क्या कर सकती है। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती को लेके जिला विद्यालय निरीक्षक प्रवेश कुमार ने जिले के प्राचार्यों और केंद्र व्यवस्थापकों को पत्र भेजकर जानकारी दी है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ द्वारा आरक्षी नागरिक पुलिस की परीक्षा आगामी 16 फरवरी को कराई जानी है। इस संबंध में परीक्षा केंद्रों से सहमति प्रपत्र भरवाकर उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। पुलिस भर्ती परीक्षा के लिए जिले में 109 केंद्रों का निर्धारण किया गया है। यहाँ प्रत्येक केंद्र पर 330 अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। एक स्कूल में यदि संख्या 330 से अधिक है तो उस केंद्र को दो ब्लॉकों में बांटा जाएगा और इसके लिए अलग अलग पर्यवेक्षक तैनात होंगे। डीआईओएस ने ऐसे स्कूलों के प्रबंधकों और प्रधानाचार्यों से तत्काल पर्यवेक्षकों से जुड़े सहमति पत्र भरकर ईमेल पर उपलब्ध कराने के निर्देश जारी किए हैं। जिले में ये परीक्षा 16 फरवरी को होनी है। बीसी सखी के मानदेय बढ़ाने और अस्थायी करने की मांग को लेकर शनिवार को आलमबाग के इको गार्डन में धरना प्रदर्शन दिया गया। विशेष कस्टोडियन महिला उत्थान समिति के नेतृत्व में प्रदर्शन कर रही बीसी सखियों ने कहा कि सरकार द्वारा दिया गया पचहत्तर हजार रुपये सपोर्ट फंड माफ़ किया जाए और नियमित तौर पर चार हजार रुपये का मानदेय दिया जाए। अगर हम बात करते हैं बीसी सखी बहनों को लेके कि कई जगहों पर बीसी सखी बहनों ने प्रदर्शन किया है, तो वहीं इको गार्डन पार्क लखनऊ में जोरदार प्रदर्शन देखने को मिला है। उत्तर प्रदेश के किस जिले में लापरवाह बने हैं 242 प्रधानाध्यापक बीएसए सख्त हो चुके हैं, वेतन रोकने की दी चेतावनी। जिले के सभी परिषदीय विद्यालयों और मान्यता प्राप्त विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों को यू डायस प्लस पोर्टल पर 2022-23 की गतिविधियों को फीड करने के निर्देश दिए गए हैं, जिसमें स्कूल टीचर व स्टूडेंट प्रोफाइल शामिल है। विवरण फीड करने में लापरवाही बरती जा रही है। बीएसए शालिनी श्रीवास्तव की ओर से समीक्षा बैठकों के अलावा कई बार पत्र लिखकर निर्देश दिए गए हैं। और आगे अगर हम बात करते हैं पुरानी पेंशन बहाली को लेके, तो कर्मचारियों की भूख हड़ताल उत्तर प्रदेश के कई जनपदों में जगह जगह पर हो रही है। किसानों का लोन माफ करने का वादा, अखिलेश बोले इंडिया की सरकार बनी तो कर्ज होगा मुक्त उत्तर प्रदेश। इंडिया गठबंधन में शामिल पार्टियों की सीटें भले ही अभी तय ना हुई हों, लेकिन समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने सोमवार को बड़ा वादा कर दिया है। सपा प्रदेश मुख्यालय में महानगर व जिलाध्यक्षों की बैठक के बाद उन्होंने पत्रकारों से बातचीत में कहा कि विपक्षी गठबंधन की सरकार बनने पर किसानों का कर्ज पूरा माफ कर देंगे। यूपी में महंगा हो सकता है नया बिजली कनेक्शन, दरें बढ़ाने के प्रस्ताव को मंजूर करने के लिए आयोग ने बुलाई बैठक। तीन वर्ष बाद बीस प्रतिशत तक की दरें बढ़ाने संबंधी कास्ट डेटा बुक के प्रस्ताव को अंतिम रूप देने के लिए आयोग ने 25 जनवरी को electricity supply code review panel sub committee की बैठक बुलाई है। अगर हम बात करें गोल्ड और सिल्वर, सोना और चांदी के भाव की, तो सोना चांदी खरीदारों के लिए अच्छी खबर है। दरअसल आपको बता दें कि सोने के दामों में गिरावट दर्ज की गई है। ऐसे में ग्राहकों के लिए सोना खरीदने का सही समय है। इसके अलावा चांदी गिरावट के साथ बहत्तर हज़ार एक रुपये प्रति किलोग्राम पर जा पहुंची है। गोल्ड की कीमतों में गिरावट देखने को मिल रही है। ग्लोबल मार्केट में बहुमूल्य धातुओं की कीमतों में आ रही गिरावट के बीच दिल्ली सराफा बाजार में सोना भी सस्ता हो गया है। अगर हम बात करें सोने के भाव की, तो कल गोल्ड का भाव तिरसठ हज़ार रुपये के करीब क्लोज हुआ। इसके साथ चांदी का भाव छिहत्तर हज़ार रुपये के करीब बंद हुआ है। छब्बीस से छब्बीस जनवरी तक मनाया जाएगा यूपी दिवस, होंगे कई आयोजन। उत्तर प्रदेश का नाम व अच्छा काम करने वाले 26 को राजभवन में सम्मानित भी किया जाएगा। अयोध्या राम मंदिर की बात करें तो 9 January 2024 का बहुत बड़ा अपडेट है। प्राण प्रतिष्ठा से पहले 17 जनवरी को रामलला की प्रतिमा का भ्रमण कार्यक्रम रद्द हो चुका है। आज के इस दौर में जब सभी लोग अपने अपने काम में व्यस्त होने के कारण राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा से जुड़ी कई खबरों से अनजान रहते हैं, तब हम आपको इस चैनल पर आपको तरह तरह की खबर देते रहते हैं। प्राण प्रतिष्ठा से पहले 17 जनवरी को रामलला की प्रतिमा का भ्रमण कार्यक्रम रद्द हो चुका है। डाक या कुरियर से नहीं बल्कि हर मेहमान को घर पहुंचकर सौंपा जाएगा आमंत्रण पत्र। निवेदन करता हूं, इस वीडियो में जो भी जानकारी मैं साझा किया हूं सारी जानकारी लेटेस्ट और अपडेटेड है। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं, यकीनन आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, वीडियो को लाइक करना चाहिए, ताकि भविष्य में ऐसी जानकारी आपको सबसे पहले और सबसे जल्दी मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।
नमस्कार दोस्तों, ये डिजिटल ग्लोब चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएं सब्सक्राइब का बटन और घंटी जरूर दबाएं।